नमस्कार, डेली करंट न्यूज में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, WHO ने किया वैश्विक network लॉन्च। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने एक वैश्विक network लॉन्च किया है। यह network कोविड नाइन्टीन जैसे संक्रामक रोगों के खतरे का तेजी से पता लगाने और उनके प्रसार को रोकने के लिए जानकारी साझा करने में मदद करेगा। इसका नाम इंटरनेशनल पैथोजेन सर्विलांस network दिया गया है। यह देशों और क्षेत्रों को जोड़ने, नमूनों को इकट्ठा करने और उनका विश्लेषण करने में सिस्टम में सुधार के लिए एक साझा मंच प्रदान करेगा। network का उद्देश्य यह सुनिश्चित करने में मदद करना है कि संक्रामक रोगों के खतरों को कैसे तेजी से पहचाना और ट्रैक किया जाए और सूचनाओं को साझा किया जाए। साथ ही यह network वायरस, बैक्टीरिया और अन्य रोग पैदा करने वाले जीवों के आनुवंशिक कोड का विश्लेषण करने के लिए रोगजनक जीनोमिक्स पर निर्भर करेगा, ताकि यह समझा जा सके कि वे कितने संक्रामक और घातक हैं और वे कैसे फैलते हैं। गौरतलब है कि एकत्र किया गया डेटा एक व्यापक रोग निगरानी प्रणाली में फीड किया जाएगा। इस डेटा का उपयोग रोगों की पहचान करने और उन पर नजर रखने के लिए किया जाएगा, ताकि उपचार और संबंधित टीके विकसित किए जा सकें। गौरतलब है कि कोविड नाइन्टीन ने महामारी के खतरों का सामना करने में रोगजनक जीनोमिक्स की महत्वपूर्ण भूमिका पर प्रकाश डाला। WHO का मानना है कि सार्स कोव टू वायरस के बिना तेजी से अनुक्रमण किए टीके इतने प्रभावी नहीं होते और इतनी जल्दी उपलब्ध नहीं हो सकते। चलिए अब जानते हैं WHO के बारे में। स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना वर्ष 1948 में हुई थी। इसका मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में स्थित है। वर्तमान में एक सौ चौरानवे देश WHO के सदस्य हैं। 150 देशों में इसके कार्यालय होने के साथ साथ इसके छह क्षेत्रीय कार्यालय हैं। यह एक अंतर सरकारी संगठन है, अतः सामान्यतः अपने सदस्य राष्ट्रों के स्वास्थ्य मंत्रालयों के सहयोग से कार्य करता है। WHO ने 7 अप्रैल 1948 में कार्य आरंभ किया, अतः 7 अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है।